इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप sbi ATM में या फिर बोल लीजिए CDM मशीन में कैसे पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। एटीएम के ज़रिए पैसे जमा करने के लिए बस आपके पास सिर्फ आपका एटीएम कार्ड ही होना चाहिए। और दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो के ज़रिए अगर आपका काम हो जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर से कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे नॉलेजेबल वीडियोस मिलते रहे और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने नज़दीक के किसी भी CDM मशीन पर चले जाएंगे जिसमें पैसे डिपॉजिट होते हैं और यहाँ पर से सिंपली अपना एटीएम कार्ड स्लॉट में एंटर कर देंगे और कुछ प्रोसेसिंग होगा तो आपको थोड़ी देर के लिए वेट करना होगा। तो आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर लेफ्ट साइड आपको डोमेस्टिक लिखा हुआ ऑप्शन मिल जाएगा जिसके ऊपर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन आपको शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर से कोई भी लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर से इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड पहला ही ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा डिपॉजिट वाला। तो यहाँ पर डिपॉजिट पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर राइट साइड पर आपके पास पहला ऑप्शन शो कर दिया जाएगा कैश डिपॉजिट वाला। तो यहाँ पर से सिंपली कैश डिपॉजिट को क्लिक कर देना है और थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, थोड़ी सेकंड्स वेट करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों हमें बताई गई है कि आप पर ट्रांजैक्शन कितने पैसे जमा कर सकते हैं, तो वो लिमिट है 2 लाख की, यानी कि आप एक ट्रांजैक्शन पर 2 लाख रुपए जमा कर सकते हैं और उसके ऊपर जो भी चार्ज लगेगा वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा, यानी कि हमें यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं पे करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर सर्विस चार्ज 0 पे करना है, यानी कि नहीं देना है। तो नीचे आपको कंफर्म का बटन मिल जाएगा, यहाँ पर से आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर से 10 से 99 के बीच का कोई भी आपको 2 अंक एंटर कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर से 2 अंक एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पर से आपको येस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको आपका जो भी 4 अंकों का एटीएम का पिन है वो नंबर एंटर कर देना है। तो चलिए मैं एंटर कर देता हूँ और आपका अकाउंट टाइप आपको यहाँ पर से सिलेक्ट करना है, करंट है या फिर सेविंग है। मेरा सेविंग अकाउंट है तो मैं यहाँ पर नीचे सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही अकाउंट टाइप सिलेक्ट करेंगे तो पैसे एंटर करने का बॉक्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो आपको जो भी पैसे जमा करने हैं वो सिंपली यहाँ पर से आपको अंदर रख देने हैं। एटीएम में कौन कौन सी नोट्स आप जमा कर सकते हैं ये हमें यहाँ पर बताया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं 100 की नोट, 500 की नोट, 2000 की नोट और 200 की नोट हम यहाँ पर जमा कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर 10 की, 20 की या फिर 50 की नोट जमा करने जाएंगे तो यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो याद रखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको 10 की, 20 की या फिर 50 की नोट जमा नहीं करनी है क्योंकि वो यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं होगी। और नीचे यहाँ पर आपको एंटर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको एंटर पर क्लिक कर देना है।
और वैलिडेशन के लिए कुछ सेकंड्स लेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट कर देना है। आपने जो जो भी नोट्स और जितनी भी नोट्स एंटर की है वो यहाँ पर आपको कैलकुलेशन शो कर दिया जाएगा। मैंने टोटल छब्बीस हज़ार रुपये यहाँ पर जमा किए हैं और 500 की नोट जमा की है, सभी 500 की ही है और टोटल 52 नोट्स मैंने 500 की डाली है, वो मुझे यहाँ पर शो कर रहा है और वो मिलाकर टोटल छब्बीस हज़ार रुपये होते हैं जो कि यहाँ पर मैं देख सकता हूँ। दोस्तों आप जो नोट्स जमा कर रहे हैं वो फटी हुई नहीं होनी चाहिए या फिर फोल्डेड नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसी होगी तो वो नोट यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो आपको सिंपली वो एक नोट निकाल लेनी है और बाकी की नोट्स जो है वो जमा कर देनी है। लेकिन मेरे केस में सभी नोट्स ही प्रॉपर थी, तो छब्बीस हज़ार रुपये की पूरी की पूरी नोट्स है वो एटीएम एक्सेप्ट कर रहा है। और यहाँ पर से कंफर्म पर क्लिक कर देंगे और ट्रांजैक्शन कंप्लीट होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, यानी कि आपके पैसे एटीएम में आपके अकाउंट में जमा हो रहे हैं तो थोड़ी सी सेकंड्स आपको वेट कर लेना है। और नीचे आपको एक रिसिप्ट कुछ समय बाद मिल जाएगी जो आपको ले लेनी है, जिसमें आपने कितनी अमाउंट जमा की है वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। आपको ये रिसिप्ट जैसे ही मिलती है तो आप समझ लीजिए कि आपके पैसे अकाउंट में जमा हो गए हैं। और एटीएम मशीन में से आपको अपना एटीएम कार्ड निकाल लेना है, ये नहीं भूलना है। और दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर इस वीडियो से आपका काम अगर हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, ये हमारे लिए एक बड़ी सी हेल्प होगी।